लोकसभा चुनाव के मद्देनजर जहां एक तरफ बीजेपी सभी रूठों को मनाने में जुटी है, तो वहीं उसके अपने ही पार्टी को आंख दिखा रहे हैं। एक तरफ शत्रुघ्न सिन्हा मोदी सरकार पर हमलावर हैं, तो वहीं अब 1984 में बीजेपी का खाता खोलने वाले सांसद Chandupatla Janga Reddy ने भी बीजेपी पर कड़ा प्रहार किया है और पार्टी में आंतरिक लोकतंत्र पर भी सवाल उठाए हैं। बीजेपी अक्सर कांग्रेस पर यह आरोप लगाती है कि विपक्षी पार्टी में आंतरिक लोकतंत्र नाम की चीज नहीं है। इस पार्टी में सिर्फ और सिर्फ मां बेटे की चलती है, जबकि अन्य नेता कठपुतली की तरह काम करते हैं। लेकिन अब ऐसे ही आरोप बीजेपी पर भी लग रहे हैं और वो भी खुद बीजेपी के नेता ही ये आरोप लगा रहे हैं। 1984 के लोकसभा चुनाव में बीजेपी को देश भर में सिर्फ 2 सीटें मिली थी। पार्टी के 2 सांसदों में एक थे Chandupatla Janga Reddy, लेकिन आज उन्होंने ही पार्टी के आंतरिक लोकतंत्र पर सवाल उठाए हैं। बीजेपी के लिए संसद में खाता खोलने वाले Chandupatla Janga Reddy का कहना है कि देश को बीजेपी की तो जरूरत है, लेकिन इस सबसे बड़ी पार्टी में बीते 2 साल में आंतरिक लोकतंत्र कमजोर हुआ है और पार्टी का बुजुर्गों के साथ रूखा व्यवहार रहा है। बीजेपी के दिग्गज नेता ने पार्टी की वर्तमान स्थिति पर अपनी पीड़ा जाहिर करते हुए कहा कि मैं नाराज हूं, लेकिन मैं क्या कर सकता हूं। मेरी उम्र 84 साल है, मेरी कोई नहीं सुनता। मैंने Amit Shah से मुलाकात का समय लिया, लेकिन ये 2 मिनट में खत्म हो गया। बता दें कि रेड्डी ने 1984 में आंध्र प्रदेश के हनमकोंडा में P.V. Narasimha Rao जैसी हस्ती को हराकर बीजेपी का खाता खोला था। वैसे आपको बता दें कि रेड्डी से पहले यशवंत सिन्हा, अरुण शौरी और शत्रुघ्न सिन्हा भी यही आरोप लगा चुके हैं। DB Live की रिपोर्ट।